Hello friends, welcome back to Taste All Recipes. जब भी आपको सोया चाप की कोई भी रेसिपी बनानी होती है, सबसे पहले आपको सोया चाप मार्केट से खरीद के लानी पड़ती है। लेकिन अब आपको कच्ची सोया चाप मार्केट से खरीद के लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम घर पर ही बहुत ही आसानी से ये बनाने वाले हैं। चलिए कच्ची सोया चाप बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे सोयाबीन, जिसे सोया चंक्स भी कहते हैं। ये देखिए, हमने इसको भिगो कर रख दिया था आधे घंटे के लिए और ये अच्छी तरह से अब फूल गए हैं। आप बड़ी वाली या छोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। अब मैंने ली है लोबिया, जो लोबिया वाली दाल होती है हमने वो ली है। इसको हमने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। तो यहाँ पर दोनों को हम भिगो लेंगे। जब ये फूल जाएंगे तब इनको हम पीसेंगे। आप चाहें तो सोयाबीन और लोबिया को अलग-अलग भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं एक ही साथ पीस लूँगी क्योंकि मेरी ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर मैंने दोनों को एक-एक कटोरी भिगोया है। इस बात का ध्यान रखें कि जब आप इसको पीसें तो इसमें बहुत ही कम पानी का यूज़ करें, क्योंकि जितना ही आप पानी डालेंगे उतना ही ज़्यादा ये गीली हो जाएगी और बनाने में दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर बहुत थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर इसको पीसना है। ध्यान रहे कम से कम पानी डालना है। हमने इसे पीस लिया है। ध्यान रहे कि इसे बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं पीसना है, जितना हो सके इसे बारीक ही पीसें। तो यहाँ पर हमने इसे पीस लिया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अगर आपकी लोबिया और सोयाबीन ज़्यादा गीली हो जाती है तो आप इसका निचोड़ कर पानी निकाल सकते हैं बाहर। और देखिए, हमें सूखी चाहिए, जितनी सूखी रहेगी उतनी ही सही रहेगी, उतना ही कम मैदा लगेगा। अब आप इसमें मैदा डाल लें। मैंने इसमें आधा कटोरी मैदा लिया है। फिर आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो आगे, अगर आपको लगे कि ज़्यादा अभी गीला है तो और भी डाल सकते हैं। अब हमें इसे बिल्कुल रोटी के आटे जितना गूंदना है, जैसे कि रोटी का आटा होता है जितना टाइट उतना ही हमें इसे गूंदना है। तो ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ढीला होना चाहिए। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं। नमक वैसे ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं वरना रहने दें। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा आटा गूंद लिया है, मैं स्टार्टिंग में डालना भूल गई थी, इसलिए मैं अब इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो जब आप नमक अगर डालें तो शुरू में ही डाल लें इसे गूंदने से पहले, जिससे कि वो सभी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब हमें इसे रेस्ट पे रखने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो रख भी सकते हैं रेस्ट पर, लेकिन ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसे अभी बेलना स्टार्ट करूँगी। जितनी बड़ी लोई आप रोटी के लिए लेते हैं आपको उतनी ही बड़ी ले लेनी है। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो ज़्यादा बड़ी या फिर उससे छोटी भी ले सकते हैं, जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे ले लें। तो बिल्कुल हमें इसे रोटी की तरह ही करना है और वैसे ही हमें इसे बेलना है। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा लंबा बेलें तो अच्छा रहेगा, जिससे कि आपको जोड़ नहीं लगाने पड़ेंगे। इसकी थिकनेस आपको रोटी से थोड़ी सी मोटी रखनी है, यानी कि जितनी मोटी आप रोटी बेलते हैं उसे थोड़ा सा मोटा ही रखें इसे, तभी ये अच्छे से फूलेगी। अब इसे लपेटने के लिए आपको ये स्टिक्स चाहिए होंगी। आप ये मार्केट से आसानी से ला सकते हैं, या फिर अगर कभी पहले आपके यहाँ पर सोया चाप आई हो तो उसकी डंडियाँ आप धोकर रख सकते हैं। मैंने भी मेरे यहाँ पर जब सोया चाप आई थी वही डंडियों को मैंने धोकर रख लिया था, वही मैं यूज़ करूँगी। तो हमें यहाँ पर इसे स्ट्रिप्स में काट लेना है, एक से डेढ़ इंच की जितनी चौड़ी होनी चाहिए।
ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी चौड़ी होनी चाहिए। एक से डेढ़ इंच के जितनी चौड़ी होनी चाहिए। अब हम इस तरह से लेंगे डंडी को और ऐसे हम कोने से दबाते हुए इसे चिपकाते हुए चले जाएंगे। ये आसानी से चिपक जाती है, छूटती नहीं है। तो अगर आपकी जो स्ट्रिप्स है वो पतली हों तो आप इस तरह से जोड़ लगाकर इसे बड़ा भी कर सकते हैं। और जितनी भी एक्स्ट्रा बच जाए आप इसे चाकू से इस तरह से काट सकते हैं। ये देखिए, मैंने चाकू से काट दी है और ये जो बचा हुआ है जोड़, इसको हम पानी लगा के जोड़ेंगे जिससे कि ये छूटेगी नहीं। थोड़ा सा पानी लगाएं और इस तरह से चिपका दें, ये बहुत ही आसानी से चिपक जाती है। तो ये देखिए, बिल्कुल लग रही है ना मार्केट जैसी। अब इसी तरह से हम और भी बना लेंगे। मैं एक और बनाकर दिखाती हूँ आपको, जिससे कि आपको आसानी हो समझने में। तो इस तरह से हम पट्टी लेंगे और पट्टी लेने के बाद एक स्टिक लेंगे। इस तरह से कोने से दबाते हुए इसको हम आसानी से लपेट देंगे। आपको बिल्कुल सीधा सीधा नहीं लपेटना है, थोड़ा सा नीचे को कर करके लपेटना है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये देखिए, जब स्ट्रिप्स छोटी हो जाए तो इसको इस तरह चिपका दें और फिर दूसरी स्ट्रिप लें और इस तरह से इसी के ऊपर इसे वैसे ही लपेटें जैसे आप पहले लपेट रहे थे। जितनी भी एक्स्ट्रा हो उसको काट दें चाकू से और पानी लगाकर इसे फिर से जोड़ दें नीचे से, जिससे कि ये निकले नहीं। तो ये भी बन गई है। इनको हम अलग से रख लेंगे जो भी हमारी बनती जा रही हैं। और ये देखिए, मैंने सारी बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें इन्हें गर्म पानी में उबालना होगा। तो मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। आप देख सकते हैं कढ़ाई में बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब कि पानी गर्म है। गर्म पानी में एक एक करके इन्हें डाल देंगे। बहुत ही आसानी से ये पक जाएंगी, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी आपस में। थोड़े से चौड़े मुंह का बर्तन लें जिससे कि आसानी से ये पक सके उसमें। तो मैंने कढ़ाई ली है। इनको हम पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर उबालेंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर एक बार इन्हें चला लें और चलाने के बाद इन्हें फिर से ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए फिर से पकाना होगा। तो अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये फूलनी स्टार्ट हो गई है। जब ये कच्ची थी तो ये फूली हुई नहीं थी, लेकिन जैसे ही हमने इसे पानी में उबाला ये फूलनी शुरू हो गई हैं। तो यहाँ पर इसे हम ढककर फिर से पकाएंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। पाँच मिनट के बाद फिर से चेक करेंगे और ये देखिए, ये अच्छी तरह से पक गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मार्केट वाली जो चाप होती है वो बिल्कुल वाइट होती है और इसमें जो है वो हल्के हल्के से ब्लैक कलर के डॉट्स आ रखे हैं। वो डॉट्स जो हैं वो इसलिए आ रखे हैं, जो हमने इसमें लोबिया डाली है वो लोबिया में जो ब्लैक कलर था वो पीसने के बाद जो है इस तरह से आ गया है। इससे टेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप चाहें तो वाइट वाली लोबिया भी ले सकते हैं। इसे प्लेट में निकाल लें उबल जाने के बाद, और जब ये ठंडी हो जाए तो आप इस तरह के एक जिप लॉक बैग में इसे कैरी करके रख सकते हैं। जब आप चाहें तो इसे बना सकते हैं। कम से कम महीने दो महीने आप इसे फ्रीजर में स्टोर करके रख सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको इसे फ्रीजर में ही स्टोर करके रखना है। तो मैं यहाँ फ्रीजर में थोड़ी सी जगह कर दूंगी, उसके बाद इसे स्टोर कर दूंगी। फिर मुझे जब भी, भी सोया चाप की कोई भी रेसिपी बनानी होगी मैं इसे आधे घंटे पहले निकाल लूँगी, जिससे कि बर्फ़ पिघल जाए। मैंने इसी सोया चाप से सोया चाप की सब्जी बनाई है, बहुत ही टेस्टी। आगे मैं आपको वीडियो शेयर कर दूंगी, लेकिन अगर आपको उसकी फुल रेसिपी देखनी है तो आपको मेरे चैनल पर जाकर देखनी पड़ेगी। सब्जी की रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं।